नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे कढ़ाई चिकन। इसे बनाना बेहद ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त ये बनता है, स्वाद में एक नंबर। इसके लिए हमें चाहिए चिकन। चिकन हमने एक किलो लिया है और इसे हमने दो से तीन बार धो लिया अच्छे तरह से। सारे तरह का पीसेस हमने लिए हैं इसमें। अब हम लेंगे चार छोटे टमाटर, पाँच से छः इंच अदरक, हरी मिर्च चार, दो तेज़पत्ता, चार बड़े प्याज। अब हम मसाले ले लेते हैं। एक चम्मच जीरा, लाल मिर्च, लहसुन दो पोठा हमने इसे छील लिया है, गरम मसाला फुल चक्र लिया है, सारे तरह का गरम मसाले हमने लिए हैं। और चार चम्मच धनिया लिया है हमने, एक चम्मच गोल की मेथी के दाने एक चम्मच, दही हमने दो कप लिया, इसे फेंट लिया है हमने। अब हम लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं एक चम्मच, और इसी में हम डाल देंगे हल्दी पाउडर एक चम्मच, और इसके बाद हम डाल देंगे नमक। नमक हमें स्वाद अनुसार डाल दिया है एक बड़े चम्मच। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि हल्दी नमक ये अच्छे से चिकन के अंदर चला जाए, लाल मिर्च। और इसे मैरिनेट करने के लिए हम एक आधे घंटे के लिए रख देंगे। तब तक सारे मसाले और प्याज रेडी कर लेंगे। ये देखिए हम किस तरह से मिला दिया हमने, सारे पीसेस अच्छे से मिल गए हैं, बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश है चिकन हमारा। अब हम इसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे, इससे हमारा चिकन जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। ये देखिए हमने डाल दिया दो से तीन चम्मच तेल सरसों का। अब इसे मिला लेंगे और ये देखिए इसकी क्वालिटी कितनी बढ़ गई है तेल डालने के बाद। और ये देखिए सरसों का तेल। अब हम डाल देंगे मसाले, सारे हम खड़े मसाले इसमें पीस लेंगे एक साथ। ये देखिए हमने डाल दिया है। गरम मसाला हम अलग से पीसेंगे तो हम नहीं डालेंगे, इसे हम बाद में पीसेंगे। अब इसमें हम डाल लेंगे हल्दी। हल्दी हमने खड़ा लिया था, इसे कूट लिया है, अदरक भी काट लिया है, और एक मुट्ठा इसमें प्याज डालेंगे। इसे ग्रेवी हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। चिकन हमारा आधा घंटा हो चुका है। अब हम कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई हमने बड़ा सा लिया है और इसमें हम तेल डाल देंगे। चिकन भी ढेर लोगों के लिए हम बना रहे हैं, फुल फैमिली के लिए। Kadhai chicken हमारे परिवार में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है। ये हमने मेथी के दाने डाल दिए हैं। सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए तभी उसमें फोड़न डालना है। ये हमने डाल दिया है और ये जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाए इसे हम साइड कर लेंगे और इसके साथ ही हम डाल देंगे प्याज और हरी मिर्च, और इसे चला लेंगे। प्याज में हमने हरी मिर्च डाला है क्योंकि प्याज मीठा होता है और उसे तीखा करना ज़रूरी है, इसीलिए हमने हरी मिर्च डाला है कि प्याज का मीठापन निकल जाएगा। अब हम इसे चलाते रहेंगे कि ये जले नहीं और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे प्याज को। तेज़पत्ता भी हम इसी के साथ डाल देंगे, पहले नहीं डालना है, नहीं तेल के साथ, नहीं तो तेज़पत्ता जो है वो जल जाएगा। ये देखिए, इसमें हम थोड़ा सा खड़ा लहसुन डाल देते हैं। आप चाहे तो पोठा भी गोटा डाल सकते हैं, इसमें हमने छील कर डाला है, अगर आपको पसंद है तो आप वैसे भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, हमने साइड कर दिया इसे और हम ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम साइड कर देंगे प्याज भूंजे हुए और इसी में हम डाल देंगे चिकन। ये देखिए, चिकन हम साइड करके डाल देंगे कि प्याज नहीं जले और चिकन को भी हम अच्छे से भूंजेंगे। ये देखिए किस तरह से हम डाल रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। तब देख सकते हैं कितना तेल निकल चुका है हमारे चिकन से और पानी बिल्कुल सूख चुका है। इसे हम अच्छे से भून लेंगे, उसके बाद ही मसाले डालेंगे। चिकन हमारा बहुत ही अच्छा से भुंजाया है और बहुत ही अच्छा खुशबू भी आ रहा है चिकन से। तो दोस्तों, अगर आपने हमारा बटर चिकन बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। इसे हम चलाते रहेंगे। और ये देखिए, टमाटर हमने काट के रख लिया था, इसे भी हमने डाल दिया है। ग्रेवी तो अच्छा बनेगा ही, चिकन भी हमारा बिल्कुल नहीं टूटेगा और अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए, मसाले को भी हमने पीस लिया है। चलते हैं मसाले को भी डालेंगे। तेल बहुत ही अच्छा निकल चुका है और इसके बाद हम मसाले भी डाल देंगे इसमें। ये देखिए, हमने मसाले भी डाल दिए हैं। दोस्तों, अगर आप हमें इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसे हम अच्छे से भूनेंगे। फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा है। इसे चलाते रहेंगे। मसाले जब तक हम अच्छे से नहीं भूनेंगे तो चिकन भी हमारा अच्छा नहीं बनेगा। और ये तो Kadhai Chicken है, इसे भूनना तो बनता है। ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है और झट से बनने वाली है। आप कहीं भी अगर पिकनिक पर भी जा रहे हैं तो इस तरह से बना सकते हैं चिकन। इसमें हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच डाल दिया है अच्छा कलर आने के लिए, और स्वाद अनुसार नमक भी डाला है। पहले भी हमने नमक डाला है, इसीलिए हमने कम ही नमक डाला है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे अच्छे से। देख सकते हैं प्याज भी हमारा बहुत ही अच्छे से गल चुका है और मसाले भी चिकन के साथ चिपक चुका है। इसमें हमने डाल दिया दही। अगर आपको पसंद है दही तो आप डाल सकते हैं और नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं। ये मसाले के साथ भी बेहद ही ज़बरदस्त बनता है। इसे हमने डाल दिया है और इसे हम दो मिनट तक दही डालने के बाद इसे भूनेंगे अच्छे से कि दही भी हमारा अच्छा से पक जाए और मसाले के साथ अच्छे से मिक्स भी हो जाए। ये देखिए, दही और मसाले अच्छे से निपट चुका है चिकन के साथ। और देख सकते हैं आप इसका कलर भी कितना ज़बरदस्त आया है और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आया है। इसे आप चावल के साथ भी खा सकते हैं और नान के साथ भी खा सकते हैं। आपको जैसे ही पसंद हो वैसे आप इसे खा सकते हैं। इसमें हमने गुनगुना पानी डाला है। पानी हमने पहले से ही गुनगुना करके रख लिया था, वही पानी हम इसमें डालेंगे। झट से बनेगा ही, ग्रेवी भी बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। ये देखिए, आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना ही आपको पानी डालना है। भूनते भूनते आधा पक चुका है हमारा चिकन, तो हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। पानी हम उतना ही डालेंगे जितने हमें ग्रेवी के काम है। तो ये देखिए, अच्छे से इसे मिला लेंगे और इसके बाद थोड़ा सा पानी अगर ज़रूरत लगे तो और डाल लेंगे। ये देखिए, इसे हमने मिला लिया है और और थोड़ा सा पानी हम इसमें डालेंगे क्योंकि बहुत ही ग्रेवी गाढ़ा है। थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं और इसमें हम ढक्कन लगा देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब इसको हम ढक देते हैं। पाँच मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया हमारा चिकन में और टेस्ट का क्या कहना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बना है ये। देख सकते हैं ग्रेवी हमारा बहुत ही गाढ़ा भी हो चुका है। तो चलिए इसमें हम हरी धनिया भी डाल देते हैं और गरम मसाला। गरम मसाले हमने पीस कर रख लिए थे पहले से। और ये देखिए, और हम दो मिनट तक रखेंगे लो फ्लेम पर कि गरम मसाला पक जाए और इसी के साथ हरी धनिया भी डाल देंगे। ये देखिए बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश है हरी धनिया। और देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा चिकन बना है, Kadhai Chicken. और बनाना भी कितना आसान है। और ये देखिए कितना हम चिकन हमने बनाया है, देख सकते हैं पूरे परिवार के लिए बनाया है Kadhai Chicken, बेहद ही टेस्टी बना है। ग्रेवी भी हमारा गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे उतार लेंगे। चलिए परोसते हैं। देख सकते हैं कि कितना टेस्टी ये बना है। ये देखिए बनाना भी कितना आसान है, झट से बनने वाली रेसिपी है। आप किसी चीज़ के साथ इसे खा सकते हैं, रोटी के साथ, चावल के साथ, पराठे के साथ, जिससे आपका मन चाहे उससे आप इसे खा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो हमारे रेसिपी को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और सब में शेयर करें और झट से बनाएं अपने घर पे Kadhai Chicken.
बेहद ही ये ज़बरदस्त बनता है। फिर से मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ।